सोशल मीडिया पर जिस मालदीव का नाम इतनी चर्चाओं में है, उसके बारे में आप कितना जानते हैं? क्या आप जानते हैं कि मालदीव का बिहार, राजस्थान और गुजरात के साथ साथ एक बड़ा कनेक्शन है? क्या आप जानते हैं कि मालदीव धीरे धीरे मुस्लिम राष्ट्र कैसे बना? इन तमाम सवालों के जवाब तलाशने के लिए हमने इतिहास के पन्नों को खंगालना शुरू किया और हमें कुछ चौंका देने वाली बातें पता चली। जानकारी मिली कि मालदीव का जिक्र केवल किताबों में ही नहीं बल्कि पुराणों और ग्रंथों में भी मिलता है। समय समय पर यह माना गया है कि मालदीव का इतिहास न केवल कई खंडरों में बटा है बल्कि आज तक कुछ चीजें मायावी बनी हुई है। श्रीलंका का एक ऐतिहासिक अभिलेख है महावंश, जिसमें अनुराधापुरा की महासेना के काल तक का वर्णन है। इस अभिलेख में भी मालदीव में प्रवास करने वाले लोगों का जिक्र भी किया गया है। हालांकि कुछ इतिहासकारों का तर्क है कि मालदीव इससे भी पहले सिंधु घाटी सभ्यता काल के दौरान बसा हो सकता है, लेकिन सैकड़ों साल पहले की गई खुदाई में मालदीव से जो कलाकृतियां अवशेष मिले वो इस्लाम के आने से पहले मालदीव में हिंदू धर्म की उपस्थिति का ठोस प्रमाण देते हैं। सत्रहवीं शताब्दी में अल्लामा अहमद शिहाबुद्दीन ने फाई अथार मिधु अल कादिमा किताब लिखी, जिसमें मिधु के प्राचीन खंडरों पर लिखा गया है। इस किताब में लिखा है कि मालदीव के पहले निवासियों को धेविस के नाम से जाना जाता था और वो भारत के कालीबंगा, जो कि राजस्थान के हनुमानगढ़ में है, वहां से आए थे। किताब में बिहार और बौद्ध धर्म का जिक्र करते हुए लिखा है कि इस द्वीप समूह में इस्लाम धर्म के फैलने से पहले बौद्ध धर्म की प्रचलित था, जो ईसा पूर्व तीसरी शताब्दी के समय सम्राट अशोक के विस्तार अभियान का हिस्सा रहा हो सकता है। जी हाँ, ये वही बौद्ध धर्म के सबसे प्राचीन और शक्तिशाली पाटलिपुत्र के राजा मौर्य राजवंश के महान सम्राट अशोक ही हैं, जिनके बारे में आज भी भारत का इतिहास गवाही देता है। अशोक का राज्यकाल ईसा पूर्व 304 से ईसा पूर्व 232 के बीच था और इसी पाटलिपुत्र को आज के समय में पटना के नाम से जाना जाता है। अब बात करते हैं कि अगर मालदीव में बौद्ध धर्म के प्रमाण मिलते हैं तो ये एक मुस्लिम बहुल राष्ट्र कैसे बना। मालदीव के मशहूर न्यूज़ पोर्टल द एडिशन की एक रिपोर्ट के मुताबिक बारहवीं शताब्दी के दौरान यहां अरब व्यापारी आने लगे थे, जो ये बताते हैं कि इस्लाम का उदय कोई अचानक घटित घटना नहीं थी। इन अरब के व्यापारियों ने बौद्ध धर्म के राजाओं के साथ मेलजोल को बढ़ावा दिया। फिर मालदीव में खुदाई के दौरान पुरानी तांबे की प्लेट्स मिली, जिसमें पता चला कि मालदीव के बौद्ध राजा धुवेमी कालामिंजा सिरी थिरिभुवाना आथिथा महाराधन ने ग्यारह सौ तिरपन या ग्यारह सौ तिरानवे में इस्लाम अपना लिया था।
जिसके बाद से ही यहाँ इस्लाम का प्रचार प्रसार होने लगा। इतिहासकारों के मुताबिक धीरे धीरे मालदीव पहले हिंदू से बौद्ध राष्ट्र में बदला, फिर बारहवीं शताब्दी के आसपास ये इस्लाम की ओर बढ़ता गया। इतिहासकारों ने इसका श्रेय अबू अल बराकत यूसुफ अल बारबारी को दिया है, लेकिन हर इतिहासकार इस बात को नहीं मानता। कुछ लोग मालदीव के इस्लामीकरण का श्रेय मोरक्को से आए बारबरी को देते हैं। तो इस तरह बारहवीं शताब्दी के बाद से मालदीव लगातार इस्लाम धर्म के प्रचार प्रसार में लगा रहा और इसका अंजाम ये हुआ कि अब मालदीव में अट्ठानबे फीसदी मुस्लिम हैं, बाकी दो प्रतिशत अन्य धर्म के लोग हैं। यहाँ की कुल आबादी करीब पाँच लाख है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर एक अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे। धन्यवाद।